बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम इन मटर के दानों से बच्चों के लिए लंच बॉक्स तैयार कर लेंगे और ये बच्चों को इतना पसंद आएगा, बच्चों के साथ साथ ये बड़ों को भी बहुत मज़े के लगेंगे और इनको बनाना बिल्कुल आसान है। बहुत ही जल्दी ये लंच बॉक्स बनकर तैयार हो जाता है। पैन में मैंने टू टेबल स्पून के करीब ऑयल डाला है। ऑयल गर्म होने पे हम ये मटर के दाने डाल देंगे। आधा किलो मैंने मटर लिए थे, इनके दाने हमने निकाल लिए। दाने निकालने के बाद इनको हमने धोकर इनका पानी खुश्क कर लिया है और इनको हल्की आंच पे हम दो से तीन मिनट तक के लिए फ्राई करेंगे।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो हमारे चैनल पे न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
आप देख सकते हैं मटरों का जो कलर है वो चेंज होने लग गया है और ये चटकने लगे हैं। इनको थोड़ी देर तक के लिए और फ्राई कर लेते हैं। मटर काफ़ी गल गए हैं, ये तकरीबन पककर तैयार हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, तकरीबन एक से डेढ़ चुटकी हम नमक डालेंगे। इसमें अच्छा सा टेस्ट आएगा इससे। और इसको मज़ीद हम एक से डेढ़ मिनट तक के लिए फ्राई कर लेंगे नमक डालने के बाद। नमक डालने के बाद हमने इसको तकरीबन एक मिनट तक के लिए फ्राई कर लिया था और इसको हमने स्लो फ्लेम पर ही फ्राई किया है। ये बनकर तैयार हैं, इनको हम निकाल लेते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दीजिएगा और मज़ीद आने वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मटर के दानों को हमने निकाल लिया था, काफ़ी ठंडे हो गए। अब ठंडा होने पे हम इसमें थोड़ा सा अमचूर का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे। इससे बच्चों को और टेस्टी लगेंगे और ये खाने के बाद बच्चे आपसे बार बार फरमाइश करेंगे। आप चाहें इसमें थोड़ा सा लेमन का जूस भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ये ऐसे ही बनाए हैं तो इस तरह से भी ये बहुत मज़े के लग रहे हैं। और इन मटर के दानों को हम इस कोन में डाल लेंगे। तो ये मज़ेदार सी हमारी रेसिपी थी। इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।